एक मछली बेचने वाले के घर पैदा होने वाला इंसान कैसे PakWheels का फाउंडर बना, कैसे PakWheels वजूद में आई। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आप देख रहे हैं चैनल asmara's tech और मैं हूं आपकी होस्ट असमारा। आज की मेरी वीडियो है कार लवर्स के बारे में। Pakistan में शायद ही कोई ऐसा कार लवर हो जो PakWheels को ना जानता हो। आज मैं आपको बताऊंगी कि PakWheels कैसे वजूद में आई और इसके मालिक कौन हैं और उन्होंने कैसे ये कंपनी बनाई। जी हाँ, PakWheels इस वक्त Pakistan की सबसे बड़ी कार वेबसाइट है जहां लोग गाड़ियों के स्पेयर पार्ट्स और कार सेल करते हैं। PakWheels पर सेल की जाने वाली कार्स इनकी वेबसाइट से अथॉराइज्ड होती हैं। वहां पर हर कार के बारे में इंफॉर्मेशन बिल्कुल दुरुस्त होती है और PakWheels से अथॉराइज्ड होती हैं। PakWheels Pakistan की सबसे बड़ी वेबसाइट है जहां सबसे ज़्यादा कार सेल होती हैं और परचेज़ की जाती हैं। इसको वजूद में लाने वालों में सबसे बड़ा नाम suneelsarfrazmunj और muhammadeazasaeed का है, जिन्होंने आज से सत्रह साल पहले शुरू की। सुनील सर का ये कहना था कि उनको ये आइडिया न्यूज़पेपर में एक कार सेलिंग का ऐड देखकर आया कि क्यों ना एक ऐसी वेबसाइट बनाई जाए जहां लोग आसानी से अपनी कार सेल करने का ऐड लगा सकें और उसे सेफली सेल कर सकें। यही से PakWheels की शुरुआत हुई। PakWheels देखते देखते Pakistan की सबसे बड़ी कार सेलिंग और स्पेयर पार्ट सेलिंग वेबसाइट बन गई। suneelsarfrazmunj को कार्स का बहुत शौक है, उन्हें कार्स के साथ बहुत प्यार है। Pakistan में शायद ही कोई ऐसी कार होगी जिसे suneelsarfrazmunj ने रिव्यू ना किया हो या ना चलाई हो। इसके अलावा वो हर हफ्ते Pakistan में होने वाली ऑटोमोटिव न्यूज़ से भी हमें आगाह करते हैं और मुख्तलिफ़ गाड़ियों का रिव्यू भी करते हैं, जिससे लोगों को गाड़ियों के बारे में मुकम्मल नॉलेज होती है। इस वक्त PakWheels पर चार lakh plus car selling ads मौजूद हैं। इसके अलावा PakWheels हर साल मुल्क के मुख्तलिफ़ सिटीज़ में ऑटो शो भी ऑर्गेनाइज़ करता है, जहां उस सिटी में मौजूद luxury car, sports car, heavy bikes लोग दिखाने के लिए लाई जाती हैं। हर साल PakWheels के ऑटो शो देखने के लिए लोग बड़ी तादाद में आते हैं और शो को एंजॉय करते हैं।
इसके अलावा PakWheels हर साल Pakistan के रेगिस्तानी इलाके में जीप रैली भी ऑर्गेनाइज़ करते हैं, जिस पे पूरे Pakistan से जीप ड्राइवर्स हिस्सा लेते हैं और अपनी ड्राइविंग का हुनर दिखाते हैं। PakWheels के सीईओ मोहम्मद रज़ा सईद भी इस जीप रैली में हिस्सा लेते हैं। इनफैक्ट वो काफ़ी बार रैली जीत भी चुके हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की वीडियो PakWheels के बारे में कि कैसे suneelsarfrazmunj और मोहम्मद रज़ा सईद ने PakWheels बनाई। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी। अपना ख्याल रखिएगा। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।